दोस्तों, जूनियर एडिट परीक्षा भर्ती में लाखों युवाओं ने परीक्षा दी थी, लेकिन वैकेंसी कितनी थी? मुश्किल से 1500 और कुछ प्रिंसिपल की वैकेंसी थी, मतलब 2000 के अंदर ही टोटल वैकेंसी थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं 1504 सहायक अध्यापक और 390 प्रधानाध्यापक भर्ती लिखित परीक्षा थी। हुआ क्या इसमें, तो आप देख सकते हैं आरोप ये लगाया गया है कि सुपर टेट सीटी सीटेट में फेल अभ्यर्थी ने जूनियर एडिट परीक्षा में टॉप किया। 150 में 145 नंबर लाने पर उठ रहे सवाल, परीक्षा नियामक प्राधिकारी से जांच की मांग की गई है, लेकिन इस पर जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने यहां तक कहा कि हमारे खिलाफ ये झूठी अफवाह फैलाई जा रही है, इन पर हम एफआईआर करेंगे, ऐसा कहा गया इनके द्वारा। आरोप इन पर यह है कि इन्होंने क्या किया है, शिक्षक भर्ती परीक्षा में 145 नंबर हासिल किए हैं, जो कि एक सामान्य बात नहीं है, क्योंकि 50 नंबर जीएस के आए थे। लगभग हम ये मान करके चलें कि इनके 50 में से 45 सही हो गए और संस्कृत में इनके 100 में 100 सही हो गए, ऐसा लोगों का दावा है। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम, टेलीग्राम में इनके स्क्रीनशॉट लगातार वायरल हो रहे हैं। हम आपको एक एक करके इनके सारे रिजल्ट को भी दिखाएंगे, किस तरीके से इनका शैक्षिक रिकॉर्ड रहा है। वीडियो को अंत तक देखिएगा और अभी भी अगर आप साथ नहीं दिए तो इसका कैसे पता चलेगा कि इन पर आरोप जो है वो सही है या नहीं है। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करिएगा ताकि सभी लोग जानें कि हाँ ऐसा कुछ हुआ है, क्योंकि जो मेहनत करने वाले बच्चों के साथ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गलत होता है जब ऐसे लोग सिलेक्शन पा जाते हैं बिना पढ़े ही। यहाँ पे कहा जा रहा है सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में 1504 सहायक अध्यापक, 390 प्रधानाध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा में भी सेंधमारी की आशंका जताई जा रही है। प्रतियोगी छात्रों का आरोप है कि नकल माफियाओं के खेल के कारण 17 अक्टूबर को हुई परीक्षा में कुछ ऐसे छात्र टॉपरों में शामिल हुए जिनका शैक्षणिक रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। डेढ़ सौ अंकों की परीक्षा में एक ऐसे अभ्यर्थी को 145 नंबर मिले हैं जो पूर्व में बीटीसी चतुर्थ सेमेस्टर 2015 उच्च प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा और उनहत्तर हजार भर्ती में चौंसठ नंबर पाकर फेल हो गया था। अभी जो पेट का एग्जाम हुआ था उसमें भी अड़तालीस दशमलव अस्सी परसेंटाइल पाकर फेल हो चुका है। लेकिन अचानक जूनियर एडेड भर्ती परीक्षा में 150 में 145 नंबर आ गए और उनके सगे भाई के एक सौ उनतालीस नंबर और उनके सहयोगियों के 125 से अधिक अंक मिले हैं। छात्रों का आरोप है जिस प्रकार से उनहत्तर हजार भर्ती में कई लोगों के 150 में 140 से अधिक नंबर आए थे, उस प्रकार की गड़बड़ी इसमें भी हुई है। अब बात करते हैं इनके शैक्षिक रिकॉर्ड की, तो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा होगा इनके नाम से राकेश कुमार पांडे इनका नाम है, बंटी पांडे इनको कहा जाता है और लगातार ये प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए ट्विटर पर आपको एक्टिव दिख रहे होंगे। वहाँ पर इनको काफ़ी लोगों का समर्थन मिला, बहुत सारे लोग बंटी भैया जिंदाबाद का नारा लगा रहे थे। अच्छी बात थी, कोई आगे आ रहा था, सभी लोग समर्थन कर रहे थे, बट यहाँ पर ये बात सबको हजम नहीं हो रही कि अचानक आ, कोई बंदा जो लगातार धरना प्रदर्शन कर रहा हो, ट्विटर पे एक्टिव हो रहा हो, रणनीति बना रहा हो, वो अचानक से बिना पढ़े कैसे इतने नंबर ला सकता है। इनका रिजल्ट आप देख सकते हैं सीटेट का यहाँ पर इनके इक्यानवे नंबर है प्राथमिक में। अगर आप सेकेंडरी रिजल्ट देखेंगे, क्योंकि इसमें वही बैठ सकता था जो जूनियर का एग्ज़ाम पास किया हो, तो सिक्स टू एट में इनके सड़सठ नंबर, अर्थात ये यहाँ पर फेल हो गए। अब बात करते हैं, अब फेल हुए तो इनमें अगर हम दिखाएं आपको लैंग्वेज टू, जहाँ तक मुझे जानकारी इनने संस्कृत ही ले रखी होगी, तो संस्कृत में इनकी तीस में उन्नीस आ गए है ना, तीस में सिर्फ उन्नीस नंबर आए। अगर इनको इतनी संस्कृत आती थी तो फिर सौ में, यानी तीस में यहाँ पर तीस क्यों नहीं लाए और उधर जूनियर में सौ में सौ कैसे आ गए। यही हाल यहाँ पर भी है, ठीक है, तीस में तेरह ही नंबर है, ठीक है, और अदर सब्जेक्ट में भी आप देख पा रहे होंगे। अगर हम बात करें यहाँ पर पेट का जो एग्जाम हुआ, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग का एग्जाम हुआ, इनका नाम आप देख सकते हैं राकेश कुमार पांडे, और इनके नंबर यहाँ पर हैं अड़तालीस पॉइंट समथिंग परसेंटाइल है, ठीक है, तो यहाँ पर भी इनको फेल घोषित किया गया। ये है रिजल्ट सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 का जनरल कैटेगरी से, यहाँ पर आप इनको चौंसठ अंक के साथ not qualified दिख रहे होंगे। इसके बाद हम बात करते हैं, ये हम आपको दिखाई चुके हैं, ये आपका रिजल्ट है जूनियर का, जूनियर का रिजल्ट है यहाँ पर, और इन्होंने यहाँ पर इकोनॉमिकली वीकर, यानी इन्होंने जो 10 प्रतिशत आरक्षण होता है, क्या बोलते हैं उसको, भूल गए हम, ई डब्ल्यू एस ए बोलते हैं, दस प्रतिशत आरक्षण का भी इन्होंने यहाँ पर अप्लाई करके, अब यहाँ पर इन्होंने हाईलाइट कर रखा है, यहाँ पर 135 भी हो सकता है, 145 भी हो सकता है, 125 भी हो सकता है, बट ज़्यादातर लोगों का ये कहना है कि 145 नंबर ही इनको यहाँ पर मिले हैं। 15 तारीख को ये रिजल्ट घोषित किया गया है। तो ये एक करिश्मा है, ठीक है, सामान्य बात नहीं है, इसकी जांच होनी चाहिए। सभी अभ्यर्थियों की मांग है कि इसकी जांच होनी चाहिए। आप क्या चाहते हैं ये आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में बताइएगा, जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को उच्च अधिकारियों तक भेजिए, आप ट्विटर पे, टेलीग्राम पे, जहां भी आपके संपर्क में कोई है तो भेजिए ताकि इसकी जांच की जाए, ठीक है। यहाँ पर एक दूसरे अभ्यर्थी हैं, ये भी शशिकांत पांडे हैं, I think इनके भाई या चचेरे भाई रहे होंगे, इनके एक सौ उनतालीस नंबर हैं, अर्थात पेपर इनको मिला या फिर इनका जुगाड़ हुआ, कैसे भी हुआ, इसकी जांच होनी चाहिए पारदर्शिता से, और कायदे में इनका इंटरव्यू लिया जाए और या फिर उसी पेपर को दोबारा से इनको हल कराया जाए, है ना। ये एक अच्छा तरीका है। डेढ़ सौ क्वेश्चन में अगर इनके 145 आए हैं तो दोबारा उसी पेपर को, लेकिन अब यहाँ पर यह भी सवाल उठ सकता है कि हो सकता है इनको आंसर की याद हो, है ना, तो दूसरे सेट के पेपर को हल कराया जाए। तो देखते हैं क्या होता है। और अभी यूपी टेट की परीक्षा होगी, इसमें संस्कृत में इनके देखते हैं कितने आते हैं, तीस में तीस। ये पोस्ट जो है ये सोशल मीडिया पे वायरल हो रही, वहीं से हमको मिली है, कई अभ्यर्थियों ने भी भेजी हैं। उनहत्तर हज़ार में फेल, पेट में फेल, सीधा जूनियर में एक सौ पैंतालीस नंबर, एकदम से कैसे आ सकते हैं किसी के, ठीक है। तो इसकी जांच होनी चाहिए, सभी अभ्यर्थियों की यही मांग है। और आपकी क्या मांग है, आप क्या चाहते हैं, कमेंट करके बताइएगा। अगर जांच नहीं हुई तो आगे आने वाली भर्तियों में भी ऐसा होता रहेगा और फिर चुपचाप आप इसको सहन करते रहेंगे। हालांकि आपने पिछले रिकॉर्ड में भी देखा कि सरकार इस मामले में या फिर संबंधित विभागीय अधिकारी इस मामले में बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं दिखते हैं। एक दो महीने में मामला धीरे धीरे दब जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इनका फ़ोटो और ये इनका पूरा शैक्षिक रिकॉर्ड है, इनका पूरा नंबर आप देख सकते हैं, हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन में कितना क्या रहा है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye.